नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agri Akash पे। किसान भाइयों, अगर आप बरसात में सब्जियों का अच्छा रेट लेना चाहते हैं तो आज की इस video में आपको बताने वाला हूं मई जून के महीने में लगाई जाने वाली ऐसी पांच सब्जी की नर्सरी के बारे में। अगर आप मई-जून के महीने में इन पांचों सब्जियों की नर्सरी डाल देते हैं और समय आने पे आप इनकी खेती करते हैं तो बरसात में आपका बहुत ही अच्छा रेट मिलने वाला है। तो पूरी जानकारी सही विधि समझने के लिए इस video को आप पूरा देखिएगा। Agriakash चैनल पे आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी महत्वपूर्ण video मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए शुरू करते हैं। किसान भाई, जो हमारी सबसे पहली नर्सरी है वो है मिर्च की नर्सरी। किसान भाइयों, बरसात में जो मिर्च का रेट होता है वो पूरे साल में सबसे ज़्यादा होता है। तो अगर आप मई और जून के महीने में मिर्च की नर्सरी तैयार कर देते हैं तो बुआई के जिस दिन आप बीज की बुआई करेंगे उसके 30 से 35 दिन बाद जो आपकी मिर्च की नर्सरी है वो तैयार हो जाएगी और बरसात में आप उसकी खेती करके बहुत ही अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। किसान भाइयों, अगर हम इसके लिए उन्नत वैरायटी की बात करें तो किसान भाइयों, इसके लिए आप वी एन आर की उन्नति साठ तेरह वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। ये इसके लिए काफ़ी अच्छी किस्म होती है। इन सब्जियों की नर्सरी किस विधि से तैयार करें वो हम जानेंगे video के अंतिम में। और जो हमारी दूसरी फसल है वो है टमाटर की खेती। किसान भाइयों, पूरे साल में जो टमाटर का सबसे अच्छा रेट होता है वो बरसात में ही होता है। तो अगर आप अच्छा टमाटर का रेट लेना चाहते हैं तो आपको बरसात में उसकी खेती करनी होगी। बुआई के 25 से 30 दिन में जो टमाटर की नर्सरी हो तैयार हो जाती है। अगर आप पॉली हाउस में तैयार करते हैं तो 25 दिन में भी तैयार हो जाती है, नहीं तो अगर आप खुले में कर रहे हैं या फिर आप घर पे तैयार कर रहे हैं तो आप 30 से 35 दिन में टमाटर की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। अगर हम टमाटर की उन्नत किस्मों की बात करें तो इसके लिए आप सेमिनीज की अभिलाष वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं या फिर आप साहो की बत्तीस इक्यावन वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। किसान भाइयों, जो हमारी तीसरी फसल है वो है फूल गोभी की खेती। किसान भाइयों, अगर आप बरसात में अगेती फूल गोभी की खेती करना चाहते हैं तो आपको मई और जून के महीने में इसकी नर्सरी डालनी चाहिए। फूल गोभी की नर्सरी बुआई के 30 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। अगर आपने उसकी बुआई कर दी तो 30 दिन में जो आपकी नर्सरी है वो तैयार हो जाएगी। अगर हम फूल गोभी की उन्नत किस्मों की बात करें जिनको कि आप बरसात में लगा सकते हैं तो किसान भाइयों उसके लिए आप सिजेंटा कंपनी की सी एफ एल पंद्रह बाईस वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। और हमारी जो चौथी फसल है वो है पत्ता गोभी। किसान भाइयों, फूल गोभी की ही तरह पत्ता गोभी का भी जो बरसात में रेट होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। बुआई के तीस दिन के अंदर ये भी जो नर्सरी हो तैयार हो जाती है। फूल गोभी और पत्ता गोभी की जो नर्सरी होती है उसको डालने का जो प्रोसेस होता है वो लगभग बराबर ही होता है, सेम ही होता है। अगर हम फूल गोभी की बात करें और पत्ता गोभी की, तो जो फूल गोभी की नर्सरी होती है वो चार से पाँच दिन ज़्यादा समय लेती है और जो पत्ता गोभी की नर्सरी है वो चार से पाँच दिन पहले तैयार हो जाती है। अगर हम इसके लिए उन्नत वैरायटी की बात करें बात करें तो आप नामधारी की एन एस तिरालीस वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। ये पत्ता गोभी की खेती के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। और जो हमारी अंतिम नर्सरी है किसान भाई वो है प्याज की नर्सरी। बहुत सारे किसान भाई जो बरसात में प्याज की खेती करते हैं उनको मई और जून के महीने में इसकी नर्सरी डाल देनी चाहिए। प्याज की जो नर्सरी है बुआई के 35 से 40 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। उसके एक चीज़ का डिफरेंस उसमें होता है कि अगर आप खुले में नर्सरी तैयार कर रहे हैं, कोकोपीट में कर रहे हैं, मिट्टी में किस तरीके से कर रहे हैं, उसका थोड़ा सा अंतर होता है। अगर आप आमतौर पर खेत में इसकी नर्सरी तैयार कर रहे हैं तो 35 से 40 दिन के अंदर जो आपकी प्याज की नर्सरी है वो बहुत ही आसानी से तैयार हो जाती है। अगर हम पांचों सब्जियों की बात करें, चाहे वो मिर्च हो गया, फूल गोभी, टमाटर, पत्ता गोभी या फिर प्याज, इनकी आप जब गर्मी काफ़ी तेज़ पड़ रही है तो किस तरीके से नर्सरी डाल सकते हैं। इसके लिए आप कोकोपीट ले सकते हैं, पोटरे ले सकते हैं, उसमें नर्सरी डाल सकते हैं, या फिर आप छोटा सा पॉली हाउस बना सकते हैं डंडी की सहायता से, जिसमें कि जो धूप है वो ना लग सके और शाम के समय आप उसको खोल दें। बहुत सारे किसान भाई इस तरीके से भी करते हैं। और तीसरा जो तरीका वो ये है कि अगर आप आपके पास कोई पॉली हाउस है आपके आसपास जहाँ पे कि बड़ी मात्रा में नर्सरी डाली जाती है, तो आप वहाँ से भी ला करके नर्सरी अपने खेत में लगा सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये था आज का video जिसमें कि हमने मई जून के महीने में लगाई जाने वाली ऐसी पांच सब्जियों की नर्सरी के बारे में बात की। अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो video को भी लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।